जय हिंद दोस्तों, जब आप कभी सड़कों पर चलते हैं तो आपको बहुत सारे डीजल और सीएनजी के ऑटो थ्री व्हीलर दिखाई देंगे। लेकिन दोस्तों अब सीएनजी, पेट्रोल और डीजल एलपीजी को छोड़ें तो मौजूदा समय में electric three wheeler passenger auto की डिमांड काफी बढ़ती जा रही है और इस सेगमेंट में बहुत सारी कंपनियों के ऑटो आज आपको भारतीय सड़कों पर दिख जाएंगी। अगर आप इलेक्ट्रिक ई रिक्शा लेने का प्लान कर रहे हैं तो सबसे ज्यादा ऑप्शन होता है आपके पास बचत का ऑप्शन। आप इलेक्ट्रिक की ई रिक्शा लेकर अच्छा खासा बचत कर आप बढ़िया कमाई कर सकते हैं। पहले के समय में पेट्रोल और डीजल की प्राइस काफी तेजी के साथ बढ़ रहे थे और सीएनजी की प्राइस इन सभी की तुलना में काफी कम थे। तो सभी का विचार था कि कोई सीएनजी व्हीकल या सीएनजी ऑटो परचेज कर लेते हैं और अच्छी कमाई भी कर सकते हैं। लेकिन इस विचार का अब लोगों में धीरे-धीरे बदलाव हुआ और सीएनजी के बदले लोग स्विच कर रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल पर। और इसी इलेक्ट्रिक पैसेंजर ई रिक्शा में आज हम आपको Mahindra की मिनी अल्फा के बारे में जानकारी देंगे कि कैसी परफॉर्मेंस देती है भारतीय सड़कों पर, mileage Range क्या है, battery backup क्या है, ऑन रोड प्राइस क्या है, specification, लोन और ईएमआई के बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने Auto Bike Junction चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रिक ई रिक्शा परचेज करके दिन के 1000 से 1200 रुपए कमाना चाहते हैं तो यह Mahindra का Alpha Mini electric E rickshaw आपके लिए काफी अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। बात करें दोस्तों इसकी बॉडी की, तो इसकी पूरी बॉडी मेटल की आती है जिससे कि आपकी सेफ्टी बनी रहती है। दोस्तों अगर इस इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर को पीछे की साइड से देखा जाए तो यहाँ पर आपको काफी बड़ी साइज में दोनों तरफ इंडिकेटर लगे मिलते हैं। साथ ही आपको नंबर प्लेट लगाने की जगह और यहाँ पर अल्फा मिनी का स्टिकर देखने को मिल जाता है। इसके नीचे की तरफ लाल कलर में आपको रिफ्लेक्टर लगा मिलता है। हैवी बम्पर भी आपको सेम गाड़ी की कलर में ही लगा मिलता है, जो पीछे की तरफ से बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों सामने से लुक काफी बेहतर दिखाई देता है। अगर सामने के साइड की बात की जाए तो यहाँ पर काफी अच्छी और चौड़ी विंडशील्ड मिल जाती है और विंडशील्ड को साफ सफाई के लिए आपको सिंगल वाइपर यहाँ पर दिया गया है। साथ ही दोस्तों बैक साइड में देखने के लिए फ्रंट में ही आपको साइड मिरर लगा मिल जाता है। व्हाइट बॉडी कलर पर यहाँ ब्लैक कलर में आपको लाइनिंग फाइबर की पट्टी लगी मिलती है। साथ ही नीचे की तरफ आपको अल्फा मिनी का स्टिकर लगा मिलता है। इसके थोड़ा और नीचे आपको हाइड्रोजन बल्ब के साथ दोनों साइड में हेडलाइट लगे मिल जाते हैं, जो कि रात के समय काफी तेज रोशनी देते हैं। और आपको यहीं पर इसका इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ा उभरा हुआ है। दोनों ही हेडलाइट्स के बीच में आपको Mahindra का बैजिंग मिलता है और मजबूत ब्लैक फाइबर के साथ इसका मेडगार्ड दिया गया है।
दोस्तों, इस थ्री व्हीलर में आपको फ्रंट में 12 इंच के चौड़े टायर मिलते हैं और साथ ही front telescopic hydraulic shock absorber लगा मिल जाता है। इसके अलावा इसमें शानदार ड्रम ब्रेक दिया गया है जो चालक को फिसलन और दुर्घटनाओं से बचाते हैं। Alfa Mini E Rickshaw में 48 वाट 120 एएच बैटरी और 1000 वाट ब्रशलेस डीसी मोटर दी गई है जो 3.2 एनएम का टार्क जनरेट करती है। इसमें डायरेक्ट टाइप ट्रांसमिशन दिया गया है जिसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा है और फुल चार्ज में इसकी ड्राइविंग Range 90 किलोमीटर है। यह Alfa mini electric passenger e rickshaw 5 से 6 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। सवारी के दौरान आराम प्रदान करने के लिए Mahindra e Alfa mini cabin में एडजस्टेबल सीट मिल जाता है। इस ऑटो रिक्शा में सात सौ अंठावन किलोग्राम जीवीडब्ल्यू और 3 टायर लगे मिलते हैं, साथ ही एक स्टेपनी भी मिल जाती है। दोस्तों, अगर इसके फुल डायमेंशंस को देखें तो यहाँ इस इलेक्ट्रिक रिक्शा की लंबाई दो हज़ार सात सौ अड़सठ एम एम, चौड़ाई नौ सौ पंचानवे एम एम, ऊंचाई एक हज़ार सात सौ चौरानवे एम एम और बेहतरीन व्हील बेस दो हज़ार एक सौ अड़सठ एम एम का दिया गया है। ड्राइवर केबिन को देखा जाए तो यहाँ काफ़ी बेहतरीन लेग स्पेस देखने को मिल जाता है। साथ ही काफ़ी खूबसूरत इसका ब्लैक कलर में डैशबोर्ड दिया गया है। व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ इसका हैंडल बार देखने को मिल जाता है। दोस्तों, सीट को देखा जाए तो चौड़ी और सॉफ्ट सीट बैक रेस्ट के साथ दिया गया है, जिस पर ड्राइवर आराम से बैठकर गाड़ी को ड्राइव कर सकता है। सामने की तरफ ही आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, जिस पर हर तरह की गाड़ी से रिलेटिव इंफॉर्मेशन शो होता है। हैंडल बार पर आपको इंडिकेटर, हेडलाइट्स, केबिन लाइट और हाई और लो स्पीड मोड का स्विच, हार्न का स्विच लगा मिल जाता है। डैशबोर्ड पर ही आपको वाइपर और डीपर हजार लाइट की स्विच लगी मिलती है। साथ ही मोबाइल वगैरह चार्ज करने के लिए 12 वोल्ट का मोबाइल चार्जर सॉकेट भी इस थ्री व्हीलर में लगा मिल जाता है। दोस्तों, पीछे की सीटिंग साइड को देखें तो यहाँ पर दोनों तरफ चौड़े सीट मिल जाते हैं बैक रेस्ट के साथ, जिस पर पैसेंजर बड़े ही सहज तरीके से बैठ सकता है। काफी जगह देखने को मिल जाती है। नीचे लेग साइड में भी जगह अच्छी खासी देखने को मिलती है। यहाँ बैठने के बाद भी आप अपने पैसेंजर का कुछ थोड़ा बहुत सामान वगैरह भी रख सकते हैं। पीछे की दोनों साइड में भी आपको चौड़े 12 इंच के टायर लगे मिल जाते हैं। ब्लैक कलर में मजबूत कैनोपी लगा मिलता है जो पैसेंजर को धूल, मिट्टी, धूप या फिर बारिश के पानी से बचाता है। रियर सस्पेंशन को देखा जाए तो यहाँ इसके रियर में लीफ स्प्रिंग रियर सस्पेंशन शामिल है। 48 के डब्ल्यू एच की इसमें शानदार बैटरी क्षमता मिल जाती है। अगर इसके mileage Range को देखा जाए तो यह एक बार फुल चार्ज हो जाने पर 100 किलोमीटर से 110 किलोमीटर तक की यात्रा कर सकती है। अगर Mahindra mini alpha electric e rickshaw की ऑन रोड प्राइस की बात करें दोस्तों, एक लाख अस्सी हजार रुपए के आसपास यह शोरूम पर उपलब्ध हो जाती है। इसके ऑन रोड प्राइस अलग अलग राज्यों या उनके शहरों में अलग अलग हो सकते हैं।
बारह से छत्तीस महीनों तक की आपको इस गाड़ी पर फाइनेंस की सुविधा मिल जाती है। अगर आपके पास बजट कम है तो आप कम से कम डाउन पेमेंट यानी कि पचास से साठ हजार रुपये जमा करके भी आप इस गाड़ी को खरीद सकते हैं। बाकी का पैसा आप इंस्टॉलमेंट में जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के रिव्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।